अस्सलाम वालेकुम व्यूअर्स, कैसे हैं आप सब? उम्मीद करती हूँ कि आप सब खैरियत से होंगे। आज जो मैं आपके साथ अपनी रेसिपी शेयर कर रही हूँ वो है kadhi pakora. सबसे पहले हम कढ़ाई में डालेंगे oil five to six tablespoon. हम डालेंगे करी पत्ता, साथ ही इसमें हम एक चम्मच ज़ीरा डाल देंगे और इसको हम थोड़ा सा सौते करेंगे। साथ ही डाल देंगे प्याज। इसमें मैंने एक बड़े साइज़ का प्याज लिया और उसको क्यूब्स में काट लिया। अब हम प्याज को थोड़ा सा सौते करेंगे। तो सौते करने के बाद अब हम इसमें अदरक लहसुन का पेस्ट डाल देंगे एक चम्मच। और इसको अब हम मिक्स करेंगे। तो इसमें मैंने टमाटर डालेंगे और चॉप की हुई हरी मिर्चें डाल देंगे और इसको मिक्स कर लेंगे। थोड़ा सा इसमें हम पानी डाल देंगे और इसको मिक्स कर लेंगे। एक चम्मच हम नमक डाल देंगे, चम्मच लाल मिर्चें पिसी हुई, आधा चम्मच हल्दी पाउडर, आधा चम्मच दरदरी लाल मिर्चें। मसाले को अब हम अच्छे से भून लेंगे। मसाला जो है वो अच्छे से भून चुके हैं और अब हम जो है अपना Basan रेडी करते हैं। एक कप हमने दही लिया है और इसमें मैं दो टेबलस्पून दो चमचे Basan के डाल दूंगी। तो अच्छे से हम बीट कर लेंगे। तो हमने बहुत अच्छे से बीट कर लिए। मैंने किसी ब्लेंडर में बीट नहीं किया, हाथ से ही हम इसको बीट करेंगे। और इसमें थोड़ा सा हम पानी डाल देंगे और इसको दोबारा से हम अच्छे से बीट कर लेंगे। तो Basan को अच्छे से मिक्स करने के बाद अब हम इसको अपने मसाले में डाल देंगे। अब हम इसमें पानी डाल देंगे एक लीटर के जितना। पानी डालने के बाद अब हम इसको कवर कर देंगे। हम साथ पकोड़े बना लेंगे। और सबसे पहले मैंने ले लिए हैं आलू स्लाइस में कटे हुए और कटी हुई इसमें पालक डाल देंगे।
ये पालक फ्रीज़ हुई हुई है। डालने के बाद अब हम इसमें प्याज डाल देंगे और चॉप किया हुआ हरा धनिया, दरदरी लाल मिर्चें, पिसा हुआ सूखा धनिया एक चम्मच, एक चम्मच पिसी हुई लाल मिर्चें, एक चम्मच ज़ीरा, एक चम्मच अनारदाना पिसा हुआ, एक चम्मच नमक और दो कप Basan डाल देंगे। पानी डाल के अब इसको हम मिक्स कर लेंगे। मसाले को बहुत अच्छे से मिक्स कर लिए। इसमें बॉयल्स आने स्टार्ट हो चुके हैं। मज़ीद अब हम इसको आधा घंटा और पकाएंगे जब तक कि ये थिक हो जाए। हम थोड़ा थोड़ा करके मसाला डालेंगे पकौड़े बनाने के लिए। पकौड़े हो चुके हैं रेडी। अब हम इनको निकाल लेंगे। कढ़ी काफ़ी ज़्यादा थिक हो चुकी है। अब हम इसमें पकौड़े डाल देंगे। पकौड़े डालने के बाद अब हम इसको दस मिनट और पकाएंगे। ऑयल और इसमें हम डाल देंगे कड़ी पत्ता और साथ ही साबुत लाल मिर्च मोटी, जीरा डाल देंगे एक चम्मच। थोड़ा सा फ्राई करेंगे। हम कढ़ी के ऊपर लगा देंगे तड़का। जी व्यूअर्स, हमारी kadhi pakora हो चुका है बिल्कुल रेडी। आप लोग भी इसको ज़रूर ट्राई कीजिएगा और मुझे फीडबैक आप लोग ज़रूर दीजिएगा। और अगर आप लोग मेरे चैनल पे न्यू हैं तो प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। Thank you for watching my video.